बहुत बहुत स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आप ही के अपने यूट्यूब चैनल में। जैसा कि आप सभी जानते हैं, इस Video में जो है हम हिमाचल प्रदेश के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के बारे में डिस्कस कर रहे हैं और इससे पहले जो है चौदह Video अपलोड कर दिए गए हैं। अगर आपने वो Video नहीं देखे हैं तो जरूर से पहले वो Video जाके देख लें। इन Video में हम जो है फिफ्टी तक क्वेश्चन कवर कर चुके हैं। आज के इस Video में हम जो है नेक्स्ट क्वेश्चन से शुरू करेंगे। तो क्वेश्चन नंबर फिफ्टी वन की बात करेंगे, which valley of HP is popularly known as the Jaswan Doon. तो स्वान वैली को जो है जसवान दून के नाम से जाना जाता है। बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो ये जो है फावरंग पर्वत चोटी, तो यह कहाँ स्थित है? तो ये जो है किन्नौर डिस्ट्रिक्ट में आपको देखने को मिलेगी। बात करेंगे भेरियांग दर्रे की, तो भेरियांग दर्रा जो है कुल्लू को जोड़ता है किस डिस्ट्रिक्ट के साथ? तो ये जो है कुल्लू को कांगड़ा के साथ कनेक्ट करता है। बात करेंगे लच्छा माउंटेन पीक की, तो ये जो है लच्छा माउंटेन पीक आपको देखने को मिलेगा लाहौल स्पीति में। बात करेंगे महामोरिन फोर्ट की, तो ये जो है महल मौर्य फोर्ट है वैसे तो ये, ये जो है भोरंज यानी कि हमीरपुर में आपको देखने को मिलेगा। सीकरी की बात करेंगे, सीकरी जो कि लोक नृत्य है कहाँ बनाया जाता है? तो ये सीकरी जो है चंबा का लोक नृत्य है। बात करेंगे हिमस्वान की, तो हिमस्वान जो है कब लॉन्च किया गया था? ये जो है पाँच फरवरी दो हज़ार आठ को हिमाचल प्रदेश में लॉन्च किया गया था। बात करेंगे हिमाचल प्रदेश की जो है कंपलसरी प्राइमरी एजुकेशन एक्ट, तो ये कब इनेक्टेड की गई थी? तो ये जो है वन नाइन फाइव थ्री में इनेक्टेड की गई थी। बात करेंगे सिकंदर धार की, तो सिकंदर धार जो है आपको देखने को मिलेगी मंडी में। धारों से रिलेटेड क्वेश्चन अक्सर HP Gk में पूछे जाते हैं, तो ये जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक रहता है। बात करेंगे फाउंडर की, जो कुटलैहड़ प्रिंसली स्टेट का है, तो जसपाल जी जो है कुटलैहड़ के संस्थापक थे। बात करेंगे गौरी शंकर टेम्पल की, ये जो कहाँ है हिमाचल प्रदेश में? तो ये जो है गौरी शंकर जो है नगर कुल्लू में आपको देखने को मिलेगा। बात करेंगे मिंदल देवी टेम्पल की, तो ये जो है देवी कोठी में आपको देखने को मिलेगा। देवी कोठी I think Chamba में सिचुएटेड है। तो बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो रासा डांस है प्रिवेलेंट इन विच डिस्ट्रिक्ट, तो कौन सी डिस्ट्रिक्ट में जो है रासा डांस मनाया जाता है? तो सिरमौर डिस्ट्रिक्ट में जो है ये आपको देखने को मिलेगा। बात करेंगे दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के अनुसार तो लिटरेसी रैंक जो हिमाचल प्रदेश का कौन था? तो ये जो है ग्यारहवें रैंक पे जो है हिमाचल प्रदेश दो हज़ार ग्यारह के जनगणना के अनुसार था। जबकि जीजड़ी उत्सव के बारे में बात करेंगे, देखेंगे आप जीजेड़ लिखा हुआ है तो लाहौल स्पीति में जो है ये मनाया जाता है। बात करेंगे रघुपुरगढ़ की, तो रघुपर रघुपुरगढ़ किला जो है कहाँ आपको देखने को मिलेगा? तो ये जो है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में आपको देखने को मिलेगा। बात करेंगे स्कोडी मेले की, तो स्कोडी फेयर जो है कहाँ बनाया जाता है? तो ये जो है जोगिंदर नगर में बनाया जाता है, जो कि मंडी में स्थित है। तो बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, जो है नामागन लोक नृत्य, तो ये जो है किन्नौर में जो है आपको देखने को मिलेगा। बात करेंगे ओल्डेस्ट मोनेस्ट्री की, जो वर्ल्ड की सबसे ओल्डेस्ट है, तो ये जो है ताबो मठ जो है आपको देखने को मिलेगा। बात करेंगे चंद्रकूप ताल की, तो चंद्रकूप ताल जो है कहाँ देखने को मिलेगा? तो चंद्रकूप ताल जो है चंबा डिस्ट्रिक्ट में आपको देखने को मिलेगा। पार्वती द्वितीय हाइड्रोइलेक्ट्रिक पावर एजेंसी जो है किसके द्वारा संचालित की जा रही है? तो नेशनल हाइड्रो पावर कॉरपोरेशन द्वारा जो है एनएचपीसी द्वारा इसे जो है एग्जीक्यूट किया जा रहा है। बात करेंगे institute of integrated Himalayan studies की आई आई ए एस तो ये आपको देखने को मिलेगा शिमला डिस्ट्रिक्ट में। बात <clears throat> बात करेंगे धामी डोमिनियन की, तो जो है इसके जो फाउंडर थे वो थे गोविंद पाल। और बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की, तो ये जो है Nahan was founded in which year, तो नाहन की स्थापना जो है 1621 ईस्वी में की गई थी। और बात करेंगे एग्जीक्यूटिंग एजेंसी की जो है देहर की, तो ये जो है देहर भाखड़ा ब्यास मैनेजमेंट बोर्ड द्वारा जो है संचालित किया जा रहा है। बात करेंगे हिमाचल प्रदेश में उन Nangal Una Charad broad gauge railway line की कुल लंबाई की, तो 33 किलोमीटर जो है इसकी कुल लंबाई आपको देखने को मिलेगी। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 78 की, तो जो राजकुमारी अमृत कौर जो है किस स्थान पे रहती थी? तो ये जो है मनोर बिल्लई में रहती थी। बात करेंगे लामन की, लामन जो है लव सॉन्ग है, तो कहाँ पे मनाया जाता है? ये जो है आपको कुल्लू में देखने को मिलेगा। बात करेंगे दलशोन की, तो दलशान लोक नृत्य कहाँ पे मनाया जाता है? तो ये जो किन्नौरी लोक नृत्य है। बात करेंगे कारदांग मठ की, तो ये जो है केलोंग यानी कि लाहौल स्पीति में आपको देखने को मिलेगा। बात करेंगे तानजिन का तो, तो ये जो है चौदहवें लामा जो है तिब्बतियों के बौद्धों के जो है रहे हैं। और जो है लिप्पा मोन्स्ट्री, तो ये जो है लिप्पा आपको किन्नौर में मिलेगी और किन्नौर में ही जो है लिप्पा आसन के नाम से जो है एक वन्य अभ्यारण्य है, तो वो भी आपको वहाँ देखने को मिलेगा। बात करेंगे क्वेश्चन नंबर 84 की, तो in which year was the broad gauge Delhi Nangal rail extended to Una, तो ऊना तक जो है इसे उन्नीस सौ इक्यानवे तक एक्सटेंड किया गया था। बात करेंगे मियाँ चिंचू की, तो साथ में जो है बस्ती राम, तो ये कौन से आंदोलन से जुड़े हैं? तो ये जो है पजोता आंदोलन से जुड़े हैं। बात करेंगे सुकेती फोसल पार्क की, तो सुकेती जो है फोसल पार्क जो है सिरमौर में आपको देखने को मिलेगा। बात करेंगे बोजरी डेवलपमेंट ब्लॉक की, तो ये जो है बिजारी, सॉरी बिजारी जो है डेवलपमेंट ब्लॉक आपको जो है हमीरपुर डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलेगा। बात करेंगे लावा बाडुग प्रोजेक्ट की, तो 25 मेगावाट का ये प्रोजेक्ट है, ब्यास नदी के ऊपर जो है कंस्ट्रक्ट किया गया है। मॉडल इको विलेज, तो ये जो मॉडल इको विलेज है इसका आंसर हमारे पास अवेलेबल नहीं है, अगर आपके पास जो इसका आंसर है तो ज़रूर से कमेंट करके बताएँ। और बात करेंगे लेबर कोड की, तो लेबर कोड हिमाचल प्रदेश का कहाँ है? तो ये जो है शिमला में भी स्थित है और धर्मशाला में भी जो लेबर कोड देखने को आपको मिलेगा। रेणुका जी डैम की कैपेसिटी पूछी गई है, तो 40 मेगावाट का जो है रेणुका जी डैम कैपेसिटी है, गिरी नदी पे बनाया गया है सिरमौर में, तो 40 मेगावाट की जो है इसकी कैपेसिटी है। बात करेंगे दारबेड़ी और डंडू लोक नृत्यों की, तो ये जो है कुल्लू डिस्ट्रिक्ट में बनाए जाते हैं, दारबेड़ी और डंडू जो है कुल्लू में बनाए जाते हैं। बात करेंगे percentage population urban of HP, तो ये जो है दस दशमलव जीरो तीन प्रतिशत जो है शहरी आबादी हिमाचल प्रदेश में है, बाकी जो नब्बे प्रतिशत ग्रामीण क्षेत्रों में रहती है। बात करेंगे सीरखड, अलीखड और गंबरखड की, तो ये जो है आपको बिलासपुर डिस्ट्रिक्ट में देखने को मिलेगी। बात करेंगे जंगी मोनेस्ट्री की, तो जो है कल्पा, कल्पा में जो है जंगी मोनेस्ट्री आपको देखने को मिलेगी।
तो उम्मीद है दोस्तों आप सभी को ये Video पसंद आया होगा। अगर आपको Video पसंद आया है तो जो उसे Video Like करें, चैनल Subscribe करें, अपने फ्रेंड्स के साथ भी Video Share करें। नेक्स्ट Video जो रहेगा हाइड्रो इलेक्ट्रिक प्रोजेक्ट के रिलेटेड रहेगा, तो वो Video भी जरूर से देखें। जल्दी Video अपलोड कर दिया जाएगा। Thank you and have a good day.